Good morning to all of you. आज हम डिस्कशन करेंगे लिवर के बारे में, क्या फंक्शन होता है लिवर का, ठीक है, और किस कंडीशन में लिवर डैमेज होता है, किस कंडीशन में क्रॉनिक हो जाता है सीरोसिस, ठीक है। देखो लिवर अगर बॉडी का अगर कोई पूछता है सबसे लार्जेस्ट ग्लैंड कौन सा है, तो उसका आंसर रहता है Liver Liver बॉडी का सबसे लार्जेस्ट ग्लैंड होता है, ठीक है। अब लिवर की देखो, ये ये लिवर की कंडीशन है, ये हमारा नॉर्मल लिवर है, ये क्रॉनिक लिवर है, ये सीरोसिस लिवर है, ठीक है। ये लिवर देखो नॉर्मल लिवर बिल्कुल एकदम हेल्दी है, और क्रॉनिक हेपेटाइटिस की कंडीशन में लिवर थोड़ा डैमेज हुआ, सीरोसिस में और ज़्यादा कंडीशन हो गई, ठीक है। हाँ, then हमारा ये है एस सी सी इस जो मतलब बिल्कुल डैमेज कंडीशन में रहता है लिवर, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट हमारा टॉपिक रहता है, नेक्स्ट आएगा फंक्शन ऑफ लिवर। लिवर का क्या फंक्शन होता है? सिंथेसाइज करता है, ठीक है। सिंथेसिस ऑफ the क्या करता है, एसेंशियल कंपोनेंट, जो भी एसेंशियल कंपोनेंट होते हैं उसे सिंथेसाइज करता है लिवर, ठीक है। Detoxification of drug and foreign substance, जो भी फॉरेन पार्टिकल होते हैं, फॉरेन सब्सटेंस होते हैं, और या डिटॉक्सिफिकेशन जो ड्रग्स होता है उसका डिटॉक्सिफिकेशन करता है। और एक्सक्रीटरी फंक्शन करता है, जैसे बाइल एक्सक्रीशन है। स्टोरेज फंक्शन करता है, जैसे ग्लूकोज, स्टोरेज फंक्शन में क्या आता है हमारा, ग्लूकोज है, आयरन है, विटामिन बी ट्वेल्व है और विटामिन डी। हेमेटोलॉजिकल फंक्शन में भी रोल रहता है फंक्शन उसका लिवर का, और मेटाबॉलिज्म में भी। ये सब क्या हो गया, फंक्शन ऑफ लिवर, क्या फंक्शन रहता है लिवर का। अब डिजीज ऑफ the liver, अब जैसे लिवर को अगर जैसे लिवर में कोई इन्फेक्शन हो गया तो क्या डिजीज हो गई, ठीक है, तो उसके बारे में डिस्कस करेंगे। अब सबसे पहले इन्फेक्शियस डिजीज, इन्फेक्शियस डिजीज में मतलब क्या है, वायरल हेपेटाइटिस। हेपेटाइटिस की कंडीशन में मेनली लिवर जो भी रहता है वो डैमेज किस कंडीशन में होता है, हेपेटाइटिस की कंडीशन में, ठीक है, तो इसे बोलते हैं इन्फेक्शियस डिजीज, ठीक है। फर्स्ट हो गया हमारा इन्फेक्शियस डिजीज। Then हमारा आता है नेक्स्ट कौन सा है, टॉक्सिक हेपेटाइटिस। टॉक्सिक हेपेटाइटिस में एल्कोहलिक लिवर डिजीज, जैसे ओवरडोज एल्कोहल आप ले लोगे तो एल्कोहलिक लिवर डिजीज हो जाता है, वो हमारा टॉक्सिक हेपेटाइटिस होता है। Then हमारा आता है जेनेटिक डिजीज। जेनेटिक डिजीज में क्या आता है हमारा, हीमोक्रोमेटोसिस, ठीक है, ये हमारा genetic disease. Immune disease, immune disease में हमारा होता है ऑटो इम्यून डिजीज, जो बोलते हैं ऑटो इम्यून हेपेटाइटिस, वो हमारा इम्यून डिजीज होती है। Then tumours, tumours हमारा दो दो होते हैं, ठीक है, बिनाइन और मैलिग्नेंट। ये क्या हो गया हमारा Disease of liver liver की, हाँ लिवर से क्या डिजीज हो रही है, ठीक है। Then हमारा आता है Liver function test. जैसे Liver function test होते हैं तो उसमें पैनल होते हैं कि क्या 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 होता है, तो उसमें सबसे पहले हमारा है सीरम एंजाइम। सीरम एंजाइम में हमारा क्या आता है, एल्कला ए एल टी है, ए एल टी जिसे बोलते हैं S G P T, A S T, S G O T है, एल्कलाइन फॉस्फेट है, लैक्टेट डिहाइड्रोजिनेज वगैरह है, ये सब हमारे क्या आ गए सीरम एंजाइम है, ठीक है। और ये किस कंडीशन में बढ़ते हैं, मेनली वायरल हेपेटाइटिस की कंडीशन में रहती है, उस कंडीशन में भी है इसका वैल्यू ऊपर की तरफ हो जाए, मतलब बढ़ता बड़ा हुआ जाता है। बिलिरुबिन रहता है, और बिलिरुबिन हमारा कौन सा होता है, डायरेक्ट होता है और इनडायरेक्ट और टोटल बिलिरुबिन, ठीक है। Then हमारा एल्ब्यूमिन है, प्रोथ्रोम्बिन टाइम है और आयरन एंड फेरेटिन, ये क्या हो गया, Liver function test में ये पैनल आते हैं, ठीक है। Then हमारा आता है A S T and A L T, मतलब एस जी ओ टी और एस जी पी टी, ठीक है। एस जी ओ टी और एस जी पी टी किस कंडीशन में हाई जाएगा, तो हमारा रहता है देखो वायरल हेपेटाइटिस की कंडीशन है, टॉक्सिक हेपेटाइटिस है और जेल स्टोन है, लिवर सिरोसिस है, इस कंडीशन में हमारा क्या होता है, एस जी ओ टी और एस जी पी टी बढ़ा हुआ जाता है, ठीक है। A L T is more liver specific than A S T, ठीक है। और ये क्या है, ए एस टी किस कंडीशन में और हाई जाएगा, मायोकार्डियल इन्फेक्शन वगैरह है, मसल्स डिजीज है, जैसे मसल्स में इंजरी हुई है उस कंडीशन में हमारा ए एस टी बढ़ा हुआ जाएगा, ठीक है। ये सब हमारा क्या हो गया, ए एस टी और ए एल टी हाई कब हो जाता है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट हमारा आता है A L P. A L P for मतलब एल्कलाइन फॉस्फेट, ठीक है। Alkaline phosphate is used for investigation, मतलब किस इन्वेस्टिगेशन में एल ए एल पी का यूज करेंगे। देखो हाँ, बोन डिजीज है, जैसे बोन डिजीज कोई हो रहा है उस कंडीशन में हम ए एल पी का इन्वेस्टिगेशन करेंगे, और हेपेटाबिलियरी डिजीज इस कंडीशन में हम क्या करते हैं, एल्कलाइन फॉस्फेट का इन्वेस्टिगेशन। और ये हाई कब जाता है, हाई हमारा कब जाएगा, इंट्राहेपेटिक, इंट्राहेपेटिक कंडीशन भी जो भी रहेगी, जैसे कैंसर है, ठीक है, और हमारा क्या है एक्स्ट्रा हेपेटिक है, और जो भी रहता है ड्यूरिंग बोन ग्रोथ, ठीक है। और क्या होता है after healing of bone infection जो भी हुआ है, बोन, हाँ बोन फ्रैक्चर, और then हमारा बोन फ्रैक्चर, जैसे मतलब हमारे कहीं बोन वगैरह फ्रैक्चर हो गया तो उस कंडीशन में हमारा ए एल पी बढ़ा हुआ जाएगा। और, और क्या कंडीशन रहती है, प्रेगनेंसी कंडीशन, इस कंडीशन में हमारा ए एल पी बढ़ा हुआ जाता है, ठीक है। हाँ, उसके बाद हमारा नेक्स्ट आता है क्या है, सीरम बिलिरुबिन। सीरम बिलिरुबिन क्या होता है, किस कंडीशन में हाई जाएगा ये, देखो हेपेटाइटिस की कंडीशन में तो मेनली जो भी वो है ये बढ़ा हुआ जाएगा ही, ठीक है। हेपेटाइटिस एंड लिवर मैलिग्नेंसी, इस कंडीशन में क्या रहेगा, हमारा बिलिरुबिन बढ़ा हुआ होगा। Intra hepatic and extra hepatic liver disease, इस कंडीशन में हमारा बिलिरुबिन बढ़ा होगा। और क्या होता है, पैंक्रियाटिक, पैंक्रियाटिक मैलिग्नेंसी होती है, उस कंडीशन में भी हमारा बिलिरुबिन बढ़ा हुआ जाता है। जैसे क्वेश्चन बनता है, जैसे कोई पूछता है कि बिलिरुबिन कब बढ़ा हुआ है, जैसे बिलिरुबिन हाई है तो क्या कंडीशन होगी, तो उसकी कंडीशन यही रहती है, ठीक है। हेपेटिक एंड जो, जो भी ये कंडीशन रहती है, hepatic and liver malignancy condition है, तो इन सब कंडीशन में ये हमारा बढ़ा हुआ जाता है सीरम। अब देखो जैसे बिलिरुबिन का कोई टाइप पूछता है तो आप क्या टाइप बताएंगे, बिलिरुबिन थ्री, देखो टोटल बिलिरुबिन रहता है, डायरेक्ट बिलिरुबिन रहता है और इनडायरेक्ट बिलिरुबिन, ये सब हाँ इसके हो गए बिलिरुबिन के पार्ट, ठीक है। Thanks. हाँ, और इसके बाद अगर जैसे कोई पूछता है, क्वेश्चन बनता है लार्जेस्ट ग्लैंड, तो हमारा लार्जेस्ट ग्लैंड कौन सा है, लिवर। जैसे ये एमसीक्यूएस क्वेश्चन में पूछ लिया जाता है कहीं भी, तो लार्जेस्ट ग्लैंड हम आपको क्या बताएंगे, Liver Liver बॉडी का सबसे लार्जेस्ट ग्लैंड होता है। और लार्जेस्ट ऑर्गन कौन सा रहता है हमारा, तो ऑर्गन में आप बताओगे स्किन, ठीक है। ये हमारा लार्जेस्ट ग्लैंड हो गया liver. Thanks for watching this video.